नमस्कार साथियों, BPSC SOLUTION पर आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग Bihar Special में प्राचीन बिहार से मगध के परवर्ती गुप्त शासक, गुप्तोत्तर युग और बिहार, पालकालीन बिहार और मिथिला के कर्नाट शासक से संबंधित ऑब्जेक्टिव देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मगध के परवर्ती गुप्त शासक। मगध के परवर्ती गुप्त वंश का संस्थापक था। Option A Krishnagupta. Magadh के किस परवर्ती गुप्त शासक ने मौखरी शासक को पराजित किया था? ऑप्शन बी कुमारगुप्त तृतीय ने। मौखरी शासक ने किसे परास्त कर मगध के अधिकांश भागों को जीत लिया? Option B Damodar Gupta. Harshavardhana ने किसे मगध के क्षेत्र में अपना प्रतिनिधि बनाया था? ऑप्शन डी माधव गुप्त को। हर्षवर्धन के मृत्युपरांत बिहार के कुछ क्षेत्रों में कुछ समय के लिए तिब्बत की संप्रभुता स्थापित हो गई थी, जिसका अंत किया था। ऑप्शन सी आदित्य सेन ने। मगध के किस परवर्ती गुप्त शासक ने अश्वमेध यज्ञ का आयोजन किया था? Option A Aditya Sen. Magadh के परवर्ती गुप्त वंश का अंतिम शासक था। ऑप्शन बी जीवित गुप्त द्वितीय। मगध के किस परवर्ती गुप्त शासक को असंख्य शत्रुओं का विजेता कहा गया है? Option A Krishnagupta. Magadh के परवर्ती गुप्त शासक और उसके उपाधियों को सुमेलित कीजिए। हर्षगुप्त वीर योद्धा, कुमारगुप्त महाराजधिराज, जीवितगुप्त राजाओं में सिरमौर, आदित्य सेन परम भट्टारक महाराजाधिराज। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। मगध के किस परवर्ती गुप्त सम्राट के बारे में कहा गया है कि उसने समुद्र तट तथा हिमालय के शत्रुओं को जीता था? Option D Jivitgupta. Harshavardhana के मृत्यु के बाद मगध के अंतर्गत एक विस्तृत साम्राज्य स्थापित करने वाला प्रथम शासक था। Option A Aditya Sen. Magadh के किस प्रवर्ती गुप्त सम्राट के शासनकाल में चीनी राजदूत वांग ह्वेन से भारत की यात्रा की? इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी आदित्य सेन। मगध के परवर्ती गुप्त शासकों का सही क्रम है कृष्णगुप्त, हर्षगुप्त, जीवितगुप्त, कुमारगुप्त, दामोदर गुप्त, महासेन गुप्त, देवगुप्त, माधवगुप्त और आदित्य सेन। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी।
गुप्तोत्तर युग और बिहार। चीनी यात्री इत्सिंग बिहार का भ्रमण किया लगभग 673 ईस्वी में। हर्षवर्धन के समय में बिहार राज्य में कौन सा विश्वविद्यालय प्रसिद्ध था? Option D Nalanda. चीनी यात्री ह्वेनसांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? यह 46वीं BPSC PT में पूछा गया सवाल है। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी नालंदा। ह्वेनसांग ने नालंदा विश्वविद्यालय में 635 से 640 यानी 5 वर्षों तक अध्ययन किया था। ह्वेनसांग ने पाटलिपुत्र की यात्रा किस वर्ष में की थी? ऑप्शन ए 635 में। बोधगया के महाबोधि वृक्ष को क्षति पहुंचाने वाला शासक था शशांक। पालकालीन बिहार। उदंतपुरी शिक्षा केंद्र निम्न में से किस राज्य में अवस्थित था? Option B Bihar. पाल वंश के संस्थापक थे गोपाल। विक्रमशिला विश्वविद्यालय का संस्थापक था ऑप्शन ए धर्मपाल। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किस वंश के शासक ने किया था? ऑप्शन सी पाल वंश के शासक ने किया था। आधुनिक बिहार के किस जिले में विक्रमशिला विश्वविद्यालय स्थित था? Option D Bhagalpur. Nalanda Mahavihara को आर्थिक अनुदान देने वाला शासक था ऑप्शन ए हर्ष, धर्मपाल एवं देवपाल। मुंगेर को अपनी राजधानी बनाने वाला पाल शासक था देवपाल। पाल शासकों द्वारा बौद्ध धर्म के किस संप्रदाय को विशेष प्रोत्साहन दिया गया? Option A Mahayana. किस शासक के काल में शैलेंद्र वंश के शासक ने नालंदा में एक बौद्ध मठ का स्थापना करवाया था? Option C Devpal. इसके लिए देवपाल ने 5 गौ दान के रूप में दिया था। नालंदा विश्वविद्यालय के खर्च के लिए किसने 200 गौओं को दान में दिया? Option A Dharmapala. किस शासक ने उदंतपुरी बिहार शरीफ में बौद्ध विहारों की स्थापना करवाया था? Option A Gopal. किस काल में कांस्य की मूर्तियों के निर्माण की एक उन्नत शैली का विकास बिहार में हुआ था? ऑप्शन डी पाल युग। बिहार में पाल युग में कांस्य से निर्मित मूर्ति की एक उन्नत शैली का विकास हुआ। कांस्य मूर्तियों के निर्माण की शैली के निर्णायक then थे। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी धीमन एवं बिठपाल की। पालकालीन कांस्य मूर्ति कलाकार धीमन एवं बिठपाल कहाँ के निवासी थे? इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी नालंदा।
पालकालीन कांस्य प्रतिमाएं सांचे में ढली है, इसका साक्ष्य मिलता है नालंदा एवं कुकरीहार गया से। पालकालीन मूर्ति कलाकार धीवन एवं पिठवाल समकालीन थे धर्मपाल एवं देवपाल के। चित्रित पांडुलिपि अष्टसहस्रिक प्रज्ञा परमित और पंचरक्ष किस युग के हैं? ऑप्शन सी पाल युग के। पालकालीन चित्रकला का भित्ति चित्र रूप कहाँ से प्राप्त हुआ है? इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी नालंदा। पाल शासक अपना आदेश प्रसारित करते थे। ऑप्शन ए पाटलिपुत्रा से। पाल काल में श्रीनगर भुक्ति कहा जाता था। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी मगध को। देवपाल की अनुमति से सुमात्रा के राजा बलदेव पुत्र ने कहाँ विदेशी विद्यार्थियों के लिए छात्रावास का निर्माण करवाया था? Option B Nalanda. Mithila के कर्नाट शासक। मिथिला या तिरहुत के कर्नाट राज का उदय 1097-98 में किसके शासनकाल में हुआ? Option A Rampal. Mithila या तिरहुत के कर्नाट राज्य का संस्थापक था। Option B Nanyadeva. Mithila के कर्नाट शासकों की राजधानी थी। Option D Simraungadh. Karnat वंश का अंतिम शासक था हरि सिंह। कर्नाट वंश का पूर्णतः अंत हुआ 1378 ईस्वी तक। बिहार में किसके समय में पंजी प्रबंध का विकास हुआ था? कर्नाट शासक के समय में। तिब्बती इतिहासकार धर्मस्वामी तिरहुत आया था 1234 ईस्वी में। बख्तियार खिलजी के आक्रमण के समय कर्नाट राज का किसका शासन था? ऑप्शन ए नरसिंह देव का। तुर्क सेनापति तुगरिल तुगन द्वारा मिथिला पर आक्रमण करने की चर्चा करने वाला विदेशी यात्री है धर्मस्वामी और मुल्ला तकिया। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी। तुगरिल तुगन के अभियान के समय कर्नाट राज का शासक था। Option B Ram Singh Dev. Karnat शासकों में कौन एक महान सामाजिक सुधारक था? इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी हरि सिंह देव। पंजी प्रबंध मिथिला क्षेत्र में किसके शासनकाल में मुख्य रूप से विकसित हुआ है? ऑप्शन सी हरि सिंह देव के समय में। आप लोग हमसे टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। यदि आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद।